नमस्कार मित्रों मैं आपका मित्र दीपक तनेजा आज एक शुब सूचना लेके आया हूं हम आदर्णिय उत्रादीदी के साथ बेसिक्स एंड फंडामेंटल ऑफ एस्टरोजी पर तीसरा बैच करने वाले हैं इस बैच की इन्फरमेशन हमने पहले भी दी लेकिन किसी कारण से हम उसको समय स्टार्ट नहीं कर पाए थे तो अब हम स्टार्ट कर रहे हैं क्या हम उसमें कवर करेंगे कौन सी तरीक से स्टार और ग्र Mehshankar hours प्रीम जो ये class शुरू कर रहे हैं यह कुरू बैंशना दो या लेते हैं जो बैसिक कर दो किन है log norm और जो लेते हैं प्रेकार्मने लुदेन ग्रहों की विशेषता हैं, उनकी शत्रो मित्रता हैं, उनके उच्चे नीच भाव, कौन-कौनसी राशियों में वो उच्च होते हैं, किस राशी में नीच के होते हैं, क्यों कौनसी उनकी शत्रो शत्री राशिया हैं, फिर उनके स्वभाविक गुर्धर्म, पाप ग्रह हैं यजường mera हम संक्षेप में शूरू शूरू में बताते हैं। उसके बाद हम हार भाव से हम क्या-क्या देख सकते हैं, हार भाव से क्या-क्या देखा जा सकता है आपके लिए भी या आपके परिवार के अन्य सथेश्यों के बारे मैं भी हम अपनी कुम्हेत से ग्याद कर सकते हैं, वो हम बता देते हैं. उसके बाद जो है राशियां, साइन, इनकी जो विशेष्टा हैं ये हम खास्तों से बताते हैं, क्योंकि इसके आधार पर प्रेडिक्शिन करना बहुत सरल हो जाता है. कई थारी इसके विशेष्टा होती हैं, जलतत्व, अगनी तत्व, वायू तत्व, भू तत्व, ऐसी ये भी राशियों के गुंधर में और उनकी अपनी अपनी विशेष्टा हैं, हर राशी के अपनी खासियत होती है, वो हम उनको विस्तार से बताते हैं. इसके बाद हमारे आजाते हैं प्लैनेट्स, कि प्लैनेट्स की क्या स्थान है, और किस तरह के वो फल देने में हमें मदद करते हैं, और उनकी क्या-क्या विशेष्टा हैं होती हैं, और किस-किस प्रकार के फल वो विशेष्टा से देने में सक्षम हैं. उसके बाद हम प्रेडिक्शन को तो हम साथ-साथ लेते ही चलते हैं, विशेष्टा हैं त्रि शड और आये, ये तीन भाव हमारे वैदिक में बहुत अच्छे नहीं माने जाते हैं, त्रि शड आये जिनको बोलते हैं, लेकिन वर्तमान समय में छटा और ग्यारवा भाव हमारी सफलता के लिए बहुत आवश्यक है, और तीसरा भाव हमारी मैनत के लिए, तो इसको ह आपस में क्या संबंध होते हैं, और किस तरह से उनके दृष्टी संबंध जो है, ये सब हम विस्तार से बताते हैं, और उसके बाद जो है, ये भी हम देख लेते हैं अच्छी तरह से, कि नक्षत्रों का भी थोड़ा ज्यान, क्योंकि 307 डिग्री का हमारा जो सर्कल है, जि नक्षत्रों के स्वामी भी हमारे ग्रह ही हैं, तो इसलिए उन ग्रहों नक्षत्रों से भी हमारा संबंध जोड़ जाता है, तो हम संक्षेप में उनको नक्षत्रों के बारे में, नक्षत्र किस राशी में कहा तक हैं, किस तरह से हैं, और ग्रह ना सिर्फ किसी राशी में ह बलकि किसी नक्षत्र में भी वो अवश्य होता है, तो उसके आधार पर यदि हम थोड़ा सा आगे बढ़ जाते हैं, तो हमें फलित करने में बहुत आसानी हो जाते हैं, इसके अतिल्थ हमारे जो जीवन में जो दशाएं, अंतरदशाएं आती हैं, इनका भी अपना महत्व है क्योंकि हम कितना भी सब देख लें, हम देखते हैं कि कई हो कि उच्च का गुरू है, बहुत बढ़िया है, लेकिन अगर जीवन में उसकी दशा अंतरदशा ही नहीं आ रही है, या बच्पन में ही निकल गई, या ओल्ड एज में आ रही है, तो उसका फायदा नहीं मिल सकत अच्छी दशा का सही समय पराना, यह भी हमारे कर्मा और भाक्यों से निर्धारित होता है, तो वो भी हम देख लेते हैं कि किस समय उसकी कौन सी दशा आ रही है, क्योंकि जीवन में बहुत दुख हैं, समस्या हैं, कोई सुखी नहीं है काईदे से, तो ऐसा ही होता है कि कु कोई भी जो कार्या है कब होगा, तो इस तरह से हम इस बारे में काफी विस्तार से बताते हैं, हमारी जो क्लासे हैं, वो 20 क्लासे होंगी, एवरी संडे हमारे रखने का विचार है, सुभी 10 से 12, यह हमारे मोट स्ट्री टाइम में इस रहते हैं, और जूम के थू हम पढ़ात की तरफ से अगर कोई प्रश्ण आपके पास आता हूँ, तो आप मुझे बताएं, मैं उसका जवाब दो, जी जी, मैं आपसे एक प्रश्णिया करना चाहँगा, जी कि क्या जो बेसिक और फंडामेंटल को छोड़कर अगर कोई सीधा आगे, KP या प्राश्री की आगे की कर करना चाहिए, या नाड़ी या लाल किताब करना चाहिए, तो उसको लाव होगा या यह सबसे जुरूरी कोर्स है, इसके बाद ही आगे बचार करना चाहिए? यह तो बेसिक कोर्स है, हमने तो इसका नाम ही इसलिए बेसिक रखा है, कोई भी वक्ति यह दि जोतिश में उसको रुची है, वो सीखना चाहता है, तो यह बेसिक कोर्स है, सबसे पहले तो इसको यह सीखना ही चाहिए, उसके बाद वो नाड़ी में जाए, जहां उसका जा तो अगर मान लो ये college level का है, graduation level का ये basic course है, तो बाकि जो हैं, दूसरे KP हैं, वो master's के level के होते हैं, क्योंकि उनमें नक्षत्रों पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, तब तक आप उसके आगे कैसे prediction करेंगे, तो पहले इसको सीखिए, उसके बाद ही आप आगे बढ़ सकते हैं, तो ज़्यादा अच्छा रहें. अक्सर दीदी ये बोलते हैं लोग कि क्या मैं इसके बाद prediction कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि मैंने, मैं आपके साथ कराई रहा हूं, courses मैं देखी रहा हूं कि उनकी क्या expectation रहती है, कि वो ये सोचते हैं कि इसके बाद उनको prediction आजाने चाहिए, जबकि ये तो basic है, इसमें लेकिन आप फिर भी मैंने महसूस किया है, कि आप उनको prediction करने का पूरा तरीका बताते हैं, कैसे कैसे houses और planets को combinations करके, कहां पे कौन सी चीज को कैसे देखना है, देखने का तरीका, education के लिए, marriage के लिए, बच्चा होने के लिए, job के लिए, profession के लिए, तो ये किस तरह से उनको ये help करता है, कि आगे वो बहुत अच्छा समझ पाएं prediction का part, ये मैं आप से सुर्फ प्रिशन करना चाहरा हूँ. लेकिन बेसिक्स तो हम लोग बता देते हैं, बीस हफते का मतलब होता है, पाँच महीने मांगी जे, अगर हर महीने में चार हफते होते हैं, आप मैक्सिमम, लेकिन पाँच महीने की पढ़ाई कोई मायने नहीं रखती है ज्योतिश में, आपको बसों बरस पढ़ना पढ़ता है, और अपने से भी self-study भी खूब करनी पढ़ती है, और जो आपको पढ़ाया गया है, उसको बार-बर revise करना पढ़ता है, प्लस उसको कुडिलियों पर लगाना पढ़ता है, उसके बाद धीरे-धीरे जब आपको experience हो जाता है, तब ही आप prediction करने में सक्षम हो पाते हैं, आप सोचें कि हमने ये पांच महीने का कोर्स कर लिया और हम पढ़ें, prediction करने लग जाएं, आप कोशीश करिए, और prediction करना शुरू करिए, तब ही आपको दीरे-धीरे आएगा, शुरू-शुरू में बिलकुल परिशानी आएगी, आपको शब्द नहीं सुझेंगे, आप बोल नहीं पाएंगे, आप confused भी होएंगे, लेकिन जैसे-जैसे आपका ज्यान बढ़ता जाएगा, आप इस पढ़ाई को revise करते जाएंगे, मूल सिध्धानतों का ज्यान रखेंगे, तो आपको दीरे-दीरे आपने आप आजाएगे, आपको confidence भी आजाएगा, अगर आपका prediction सही लिए आता है, तो इसमें time लगता है, सीखना तो देखिए, classes तो सीखना असान है, कि classes attend करने, लेकिन उन classes को वापस revise करना, देखना, और उनको कुंड़ियों पर लगाना, notes बनाना, जितनी बार आप notes बनाएंगे, उतना आपको लिखने में आएगा, तो आपको याद रहेगा, तो वो आपके लिए ज़्यादा फायदे मन रहता है, जितना आपके दिमाग में रहे, memory में, उतना ही आपको फायदा है, आपके किताबों में लिखा हुआ, notes में लिखा हुआ, किसी काम का नहीं है, आप अपने satisfaction के लिए उनको रख सकते हैं, लेकिन जब तक आप उसको अपने धिमाग में नहीं जमा लेंगे, तब तक आप prediction नहीं कर सकते हैं, आप हर वक्त तो किताब खोल के या notes खोल के नहीं न उसको किसी को बताएंगे, कि ये ऐसा लिखा हुआ है, आपको तुरंट आंसर देना आना चाहिए, प्रत्युत्त पर, तब ही आप सफर हो, अब एक प्रिशन यह है कि आप हर class में एक, दो, तीन चार्ट पर discussion करते हैं, तो ये आप जो practical उनको कराते हैं, ये उनका base foundation बनाने में काफी बढ़िया रहता है, तो ये कितना उनको swim भी करना चाहिए, ये सबसे important बात है, जो मैं आप से जानना चाहूँगा. जब हो खुद पढ़ते हैं, पढ़ना शुरू करते हैं, तो सबसे पहले अपने घारबालों की कुंडलिया बनाना सीथे हैं, हलांकि आजकल हम बनाना नहीं सिखाते हैं कुंडलिया, सॉफटवेर्स जो आगे हैं, मोबाईल के, लैप्टॉप के, उन्होंने कुंडलिया बनाना हमें बहुत आसान कर दिया है, पर जब हम प्राचिन समय में या कॉलेज में जब हम कोस कराते थे, तो हमारे यहां एक गनित के प्रोफेसर होते थे, जो जोतिष गनित पढ़ाया करते थे, और एक फलित पढ़ाते थे, तो मैं उसमें हमेशां फलित पढ़ाया करती थे, और एक हवार हमारे शर्माजी थे, वो गनित जोतिष पढ़ाते थे, गनित का आपको बेसिक ज्ञान भी होना अत्यनत आवश्यक है, हलांकि हम लोग मोबाईल से करतो लेते हैं, लेकिन हमें पता नहीं रहता है, ये उसको बर्थ टाइम रेक्टिफिकेशन कैसे करें, LMT क्या होता है, IST क्या होता है, Latitude क्या होता है, Longitude क्या होता है, प्रत्वी गोल है, तो उसके अनुसार किस तरह से, सारा correction क्या होता है, माइनस, प्लस, ये सारी चीज़ें हम आजकल नहीं सिखा पाते, क्योंकि हमारे पास टाइम भी नहीं है, तो ये जो हम आपको सिखा रहे हैं, ये सब फलित से जुड़ा हुआ है, कोशिश करने चीए कि आपको गणित भी थोड़ी बहुत बेसिक आ जाए, तो अच्छा रहता है, आपको confidence आता है, आपको पता तो होना चीए, कि बारा बज़े के पहले रात का जनम है, और बारा बज़े के बात का जनम है, तो तारीख बदलेगी कि नहीं बदलेगी, कई बार इसी में ही गल्तियां कर लेते हैं, और फिर अपने हैं तो जो दिन है वो सुरियोद ऐसे मानते हैं, हम बारावजे से तो तारीख बदलते हैं, तो सुरियोद ऐसे हम, ये सारी चीज हैं ये भी हमें पता होनी चाहिए, और इसके लिए बहुत सारी बुक्स भी हैं, बहुत बुक्स अवेलेबल हैं, लोगोंने ब अब आजकल तो ऐसा पॉसिबल है नहीं हम खुद गए हैं कितने कितने सालों तक पढ़ने के लिए और उसके बाद हम सीख पाए हैं अब तो दीदी को बाद में निराशा भी होती है सब्ते बोलकर अगर हम चलें कि हाँ यह आपका फाउंडेशन है यह बेसिक है यह आपके लिए फंडामेंटल है यह आना चाहिए ही चाहिए इसके बाद ही अगर आप कुछ करते हैं तो ज़्यादा अच्छा है तो यह ज़्यादा अच्छा ह पार्ट में उसमें मैं तो देखा है कि आप इवन जो नक्षत्र लेवल तक भी बताती हैं सब चीज़ें बताती हैं हमारी क्लासिस बीस रहेंगे और दो गंटे का क्लासिस का टाइमिंग रहेगा जूम के माध्यम से हम यह क्लासिस चलेंगी और स्टुडेंट्स को रिकॉर चब्यूंत हम दूनों के इमेल आडरस इस बीधी है आप में से किसी को कोई भी चर्का करनी हूं अप हम दोनों से बात कर सकते हैं इसी के साथ आज के लिए इतना ही नमस्कार धन्यवाद